सभापती महोदे मेरे हाथों में जो दस्तावेज है दरसल ये देश के किसानों, गरीबों, मजदूरों की उमीदों का इसमारख है ऐसा अलग राज जैसे बित्त मंत्री महोदे ने बजट नहीं तयार किया है बलकि प्रधान मंत्री जी की मन की बात का संकलन तयार किया है तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं और जिल्ले इलाही के करम देख रहे हैं ताकत का नशा अकल पे हावी है तुम्हारी तुम देख ना पाओगे जो हम देख रहे हैं वीडियो का नोटिपेक्शन आप लोग के मुबाइल पर पॉस्ता रहे चलते हैं वीडियो के सुरू करते हैं गुप्तिगों बरहों करार रहेगी इमरान प्रताव गड़ी धन्यवाद सभापती महदे 83 मिनट 71 बार थप थपाई गई मेज 14,417 शब्दों का बजट भाशन और उस बजट में अपने लिए राहत तलाश्ती मिडिल क्लास की हैरत ज़दा आखें सभापती महदे मेरे हाथों में जो दस्तावेज है दरसल ये देश के किसानों गरीबों मजदूरों की उमीदों का इसमारक है ऐसा लग रहा है जैसे बित्त मंत्री महोदिया ने बजट नहीं तयार किया है बलकि प्रधान मंत्री जी की मन की बात का संकलन तयार किया है तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं और जिल्ले इलाही के करम देख रहे हैं ताकत का नशा अकल पे हावी है तुम्हारी तुम देख न पाओगे जो हम देख रहे हैं वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ दस शब्द बोला है जिस देख में टमाटर सो रुपए किलो बिक रहा हो सभापती महोदे मेरा टाइम पॉस करें और बार बार इंटरैप्ट करने को या तो मना करें आप बोले एक रुपए बोले सभापती महोदे वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ दस शब्द बोले है जिस देश में टमाटर सो रुपए किलो बिक रहा हो उस देश की बित्तमंत्री के पास बजट में महंगाई पर बोलने के लिए सिर्फ दस शब्द है डीजल, पेट्रोल, आटा, चावल, ताल, सबजी की महंगाई का तो कोई जिक्र ही नहीं सावन चल रहा है तो प्याज और लहसुन का दाम पूछना तो शायद पाप होगा मैंने तो ये भी सुना है कि बित्तमंत्री जी जो चीज खुद नहीं खाती है उसके दाम से उनका कोई लेना देना नहीं होता लेकिन इस बार बजट पेश करने के लिए पारलियामेंट आने से पहले वित्तमंत्री जी ने दही और चीनी खाई थी अब तो उनसे ये पूछा जाही सकता है कि उन्हें दही, दूध और चीनी का रेट तो इंदनों पता ही होगा क्या उसे सस्ता करवाएंगी या नहीं सस्ता करवाएंगी अगर पता है तो किरपिया सस्ता करवाईए क्योंकि इसी चीनी ने अमेठी में एक मंत्री महोदिया का राजनेतिक केरियर कड़वा कर दिया सवापती महोदै अपने शीश महलों में बैठे हुए सरकार के संसद और मंत्री कह रहे है कि महंगाई कम हो रही है संसद की कैंटीन से बाहर निकल करके एक चाय का कब खरी दिये तब समझ में आएगा कि महंगाई कम हो रही है या बढ़ रही है किसी एक दिन अपनी किसी मजदूर की तरह अपनी दिन भर की दिहारी लेकर के बाजार जाईए और अपने बच्चों के लिए राशन खरी दिये तब पता चलेगा कि महगाई कम हो रही है या नहीं हो रही है यहाँ बैठ करके बड़ी बड़ी बातें करना आसान है यह चूनर धानी धानी भूल जाते यह पुरुआ की रवानी भूल जाते जो आकर चार दिन गाओं में रहते तो सारी लंतरानी भूल जाते सभापती महोदे इलेक्टोरल बॉंड खरीदने के नाम छुपाने वाली सरकार इलेक्टोरल बॉंड खरीदने वालों के नाम छुपाने वाली सरकार इन दिनों आम के ठेला लगाने वालों के नाम जानना चाहती है मुझे तो होटलों धाबों या आम के ठेलों पर नेम प्लेट लगवाने वालों से पूछना है कि कभी खून की बोतल पर देखा है किसी का नाम लिखा हुआ मुझे पूछना है कि क्या कोरोना के दौरान अपनी उखड़ती वी सांसों के लिए आक्सीजन तलाशने वाले किसी इंसान ने आक्सीजन लाने वाले किसी इंसान से पूछा था मुझे पूछना है कि लावारिश लासों के लिए करोना में कांगा देने वाले चिताओं के लिए लकड़ियां सजाने वाले किसी इंसान से पूछा गया था उसका नाम उसका मज़भ लेकिन इन दिनों पूछा जा रहा है सभापती महोदे अफसोस तेश के प्रधान मंत्री जी ने कभी न तूटने वाली चुप्पी ओड़ ली है सभापती महोदे जनता ने 63 सीटें कम क्या कर दी ये सरकार तो अमरित काल का नाम लेना ही भूल गई ये भूल गई है अमरित काल को ये भूल गई है मनरेगा को ये भूल गई है मौला नाजाद नेशनल फेलोशिप को ये भूल गई है मनीपूर को ये भूल गई है महरास्टा को मुझे गर्ब है कि मैं राज्यसभा में महरास्टा का प्रत्निदित्ट करता हूँ महरास्टा जो देश की आर्थिक राजधानी है जो टोटल कॉर्पोरेट टेक्स का 40% इंकम टेक्स का 35% और जी अस्टी का 20% इस देश को देता है उस महरास्टा के लिए इस बजट में एक शक नहीं है सभापती महोदे आखिर महरास्टा से किस आख का बदला लेने पर उतर आए अब तो शायद उन्हें याद भी नहो यवत माल का वो दाभडी गाउं जहां 20 मार्च 2014 को वो किसानों के साथ चाय पर चर्चा करने गए थे और उनकी किस्मत बदलने के सपने दिखाए थे उसी यवत माल में पिछले 6 महीने में 132 किसानों ने आत्महत्या की है सभापती महोदे महरास्टा में हर महीने 209 किसान आत्महत्या कर रहे है राज्य सरकार दोरा सौपा गया अकड़ा बताता है कि एक जनवरी से 31 माई के बीच 1046 किसानों ने आत्महत्या की है लेकिन अफसोस इस बजट में महरास्टा के किसानों के लिए कुछ भी नहीं है किसानों से चिड़ी हुई सरकार ने बजट में किसानों के MSP की लीगल गारंटी नहीं दी लेकिन याद रखिएगा जो किसान का नहीं वो हिंदुस्तान का नहीं सभापती महोदे मुझे बित्मंत्री जी से पूछना है कि वो जो कुछ साल पहले सोई स्मार्ट सिड़ी बनाने का ढोल पीटा गया था सुना है उस ढोल में पानी भर गया है इसलिए आपने उसका नाम बदल करके सिड़ी जाप ग्रोथ हपस रख दिया है अच्छा है नाम बदलने का खेल खेलते रही है आपकी कई सरकारें तो इसी वज़ा से चल रही है इस सरकार को पढ़े लिखे लोगों से दिक्कत है सभापती महोदे इसलिए इस सरकार ने UGC का बज़ट 6-6% कम कर दिया है वारी सरकार सभापती महोदे मैं बित्त मंत्री जी के संग्यान में लाना चाहता हूँ कि किशन गंज में A.M.U. सेंटर के पास 224 एकड़ जमीन है U.P.A. सरकार ने सोनिया गांधी जी की अगुआई में 136 करोण रूपए A.M.U. किशन गंज सेंटर के लिए शक्षन किये थे लेकिन आपकी सरकार ने पिछले 10 साल में उस 136 करोण में से सिर्फ 10 करोण रूपए रिलीज किया है डेड़ करोण की आबादी वाला सीमान चल बहतर सिच्छा के लिए उस सेंटर की बाट जो रहा है मेरा आप से सवाल है कि इस सेंटर का बाकी पैसा आप कब रिलीज करेंगे मुझे उम्मीद है बित्तमंत्री महोदिया जब आप जरूर देंगी सीमान चल उसी बिहार में आता है जिसकी बैसाखी के सहरे आपकी सरकार चल रही है वहां के लोगों को एम्स की जरूरत है महाननदा और कोसी से होने वाली बाढ़ की तबाही को रोकने के लिए बांद बनाईए सीमान चल के साथ सौतेला विवहार बंद करिए एकोनॉमिक कोरिडोर बनाने से किसी राज्य का विकास नहीं होगा विकास होगा स्वास्त और सिक्षा के बुनियादी मुद्दों के लिए बजट देने पर सभापती महोदे एक तरफ तो इस बजट में पी-म आवास योजना के तहट तीन करोन अत्रिक्त मकान देने की घोंशड़ा है और दूसरी तरफ लखनव के अकपर नगर में बारा सो असी वो मकान है जिने रीवर फ्रंट बनाने के नाम पे बुल्डोजर से जमी दोस कर दिया गया सभापती महोदे लोग चीखते रहे पच्चे भी लखते रहे वसुधयो कुटमबकम का नारा लगाने वाली सरकार इंसानों के घरोंदे उजार कर जश्ण मना रही है सभापती महोदे मेरा बहुत भावकता के साथ देश के पुर्धान मंत्री से सवाल है के इन उजड़ते हुए मकानों और बेघर होते हुए घरों को देख करके आपको नीन कैसे आती है आप सो कैसे पाते है मेरा सवाल है इस देश के पुर्धान मंत्री से या तो लोगों के खरोंदे उजारना बंद करिये या फिन करोणों मकान बनाने की जूटी घोशनाय करना बंद करिये ये बज़ट जूट का पुलिंदा है ये बज़ट आपके पिछले साल के बज़ट का कट कॉपी पेस्ट है ये बज़ट हमारे चुनावी घोशना पत्र की नकल करने की एक बेइमान कोशिश है लेकिन कहावत है ना कि नकल के लिए अकल चाहिए मेरे हाथ में एक तरफ न्याए पत्र है जो हमारा है और दूसरी तरफ अन्याए पत्र है जो आपका है इस सरकार को आलोचना सुनने की आदत नहीं है सबापती महोद है जब आप इन से सवाल पूछिए तो ये कहते हैं और आप बताईए 70 साल में आपने क्या किया है जब आप इस सदल में कहना चाहता हूं सबापती महोदे कि हम से 70 साल का हिसाब मांगने वालों जो सरकार अपना चलाया हूआ 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हम से 70 साल का हिसाब मंगती है सभापती महोदे में अंत में आप से ये कहना चाहता हूँ ये बजट वैसाकी पर टिकेवी सरकार कर्सी बचाओ बजट है इस बजट में रज्जों के साथ, किसानों के साथ, महिलाओं के साथ देश के मिडिल क्लास के साथ अन्याय किया गया है और इस अन्याय का खामियाजा आपको महरास्टा, हर्याना और जहारखन के चुनाओं में भुगतना पड़ेगा सभापती महोदे इस सरकार ने नोट बंदी लगाकर देश की आम जनता की पूजी चीन लिए कपर सिंटक्स लगा करके छोटो ब्यापारियों के कारोबार चीन लिए पेपर लीक करवा करके युवाओं की आँखों से नौकरी के सपने चीन लिए अगनी वीर लाकर देश के जवानों की उमीदें चीन लिए बुल्डोजर लगाकर लोगों की आशियाने चीन लिए महंगाई लाकर देश की जनता की थाली से निवाले चीन लिए और नारा लगाया कि हम तो सेवक हैं 18-18 घंटे काम करते हैं इन्हीं लोगों के लिए किसी ने शेर कहा है कि जो सच और जूट में दूरी है वो दूरी समझते हैं सियासी हाकिमों की हम भी मजबूरी समझते हैं वो अपना हक समझते हैं निवाला चीन लेने को दकैती को बहुत से लोग मजदूरी समझते हैं हमें पता है कि कैसी मजदूरी की जा रही है सभापती महोदे मैं यहां खड़ा हो करके अंत में आपसे कहना चाहता हूँ कि इस बजट में तमाम रज्जों के साथ अन्याय किया गया है इस बजट में युवाओं के साथ अन्याय किया गया है महिलाओं के साथ अन्याय किया गया है और खास तोर से महरास्ट्रा के लिए कुछ नहीं रखा गया है महरास्ट्रा बार से जूच रहा है पानी पर्षने से वहां 15 सौँ से ज़्यादा लोग मारे गए है उस शहर को उस राज्ज को चार हजार करोन के पैकेज की जरूरत है ताकि जो फस्ने बरबाद हुई हैं लोगों को राहत दी जा सकी लेकिन अफसोस इस बजट में महरास्ट्रा के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि पिछले साथ दिन से इस बजट का बड़ा धिडोरा पीटा जा रहा है इसे महान बताया जा रहा है लेकिन कौन महान बता रहा है सत्ता पक्ष के लोग उन्हें तो बताना ही है क्योंकि मैं अवद छेतर से आता हूँ प्रताबगड से नीरज भाई भी अवद और पूरवांचल से आते हैं वहाँ एक कहावत है कि बिटिया की तारीफ किसने की बिटिया की मातारी ने यानि कि बेटी की प्रशंसा किसने की मा ने तो इस बजट की तारीफ सत्ता पक्ष करे तो करेगा ही लेकिन बिपक्ष के एक भी सांसत से आप पूछिए कि क्या उसके राज्यों को कुछ मिला है तो वो ये कहेगा कि नहीं कुछ भी नहीं मिला है बहुत बहुत धन्यवाद सभापती महोदै उसके आम बजट पर अपनी राय रखेंगे धन्यवाद दोस्तों आप लोग के वीडियो कैसी लेगी नीचे कमेंट करके जरूर बताए चैनल पर बहुत बार आए तो पिलेग चैनल को सब्सक्राइब पर के बिल आइकन परस कर ले ताकि आने वाली हैड वीडियो का नोटिफेक्शन आप लोग के मुबाल पर पहुसता रह फिर मिलते है किसे नेक्स को वीडियो में लाभेच